सोशल मीडिया पर लगातार विरोध होने के बाद पवन सिंह अपने फिल्म के प्रमोशन के लिए जैसे तैसे लाइव तो आ जाते हैं, लेकिन उनको ये भी पता नहीं होता है कि उनकी फिल्म सिनेमा घर में कब रिलीज हुई है। उसके बाद सोशल मीडिया पर ऐसी खबरें चलने लगती हैं कि हर हर गंगे फिल्म के मेकर्स ने पवन सिंह को बिना बताए ही उनकी फिल्म को रिलीज कर दिया है। इसलिए तो पवन सिंह को अपनी ही फिल्म का रिलीज डेट याद तक नहीं है। हालाँकि ये सवाल फिल्म के डायरेक्टर चंदन उपाध्याय से भी पूछा गया कि क्या आप लोगों ने फिल्म रिलीज करने से पहले पवन सिंह को इस बात की जानकारी नहीं दी थी कि उनकी फिल्म किस तारीख को, किस डेट को, किस दिन को रिलीज की जा रही है? क्योंकि आपके फिल्म के हीरो को पता ही नहीं है कि उनकी फिल्म सिनेमा घर में कब रिलीज की गई है। और ये बात हम इसलिए कह पा रहे हैं और ऐसी चर्चा सोशल मीडिया पर इसलिए है क्योंकि अपने फिल्म के प्रमोशन के लिए पवन कुछ दिन पहले बहुत कुछ कहने सुनने, लगातार विरोध होने के बाद लाइव आए थे और लाइव आकर पवन सिंह ये कहते हैं कि फिल्म का सेंसर पास नहीं हुआ था, फिल्म में वीएफएक्स का कुछ काम बाकी रह गया था, जिसकी वजह से फिल्म को गुरुवार को सिनेमा घर में रिलीज किया गया। उसके बाद पीछे से एक आवाज आती है और वो आवाज डिस्ट्रीब्यूटर निशांत उज्जवल की होती है, जो पवन सिंह को करेक्ट करते हुए पीछे से कहते हैं कि शुक्रवार को फिल्म सिनेमा घर में रिलीज हुई है। इसका मतलब ये हुआ कि पवन सिंह को ये पता ही नहीं है कि उनकी फिल्म आखिर किस दिन, किस तारीख को सिनेमा घर में रिलीज हुई है। और आज की इस वीडियो में हम इसी बिंदु पर बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। देखिए, पवन सिंह अपनी फिल्म के प्रमोशन के लिए आज से चार दिन पहले लाइव आए थे, यानी ये बात चार दिन पुरानी है, लेकिन इसकी चर्चा, इसका जिक्र हम आज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इस मुद्दे पर बातचीत करना बेहद जरूरी है। जरूरी इसलिए भी है क्योंकि अगर इस बात में सच्चाई है कि पवन को अपनी फिल्म का रिलीज डेट नहीं पता था तो ये काफी शर्मनाक बात है। और शर्मनाक बात इसलिए भी है क्योंकि पवन सिंह एक बड़े स्टार हैं, वो अगर अपनी फिल्म के प्रमोशन के लिए लाइव आते हैं या किसी भी मुद्दे पर अपनी बात रखते हैं तो उनको देखने वाले, सुनने वाले सैकड़ों, हजारों, लाखों, करोड़ों लोग हैं। पवन सिंह के चाहने वाले न सिर्फ यूपी, बिहार, भारत में बल्कि भारत के अलावा और ऐसे कई देश हैं जहां के लोग पवन सिंह को देखना सुनना पसंद करते हैं। ऐसे में अगर पवन सिंह गलती से भी अपनी ही फिल्म का रिलीज डेट या दिन भूल जाते हैं और सोशल मीडिया जैसे प्लेटफॉर्म पर शुक्रवार की जगह गुरुवार बोल देते हैं, तो इससे पूरे भोजपुरी समाज में पवन सिंह के ऑडियंस के बीच, उनके फैंस के बीच, उनके चाहने वालों के बीच इनफैक्ट एक गलत मैसेज जाता है। इससे पवन सिंह के साथ साथ भोजपुरी इंडस्ट्री की छवि खराब होती है। अपनी ही फिल्म का रिलीज डेट भूल जाना ये इस बात को साबित करता है कि पवन सिंह को अपने काम में कोई रुचि नहीं है। पवन सिंह अपने काम को लेकर बिल्कुल भी गंभीर नहीं है, उनको, उनके अंदर अपने कामों के प्रति बिल्कुल भी गंभीरता नहीं है। वरना अगर पवन सिंह अपनी फिल्म को लेकर जरा भी सीरियस होते या अपनी स्वेच्छा से अपनी फिल्म का प्रमोशन कर रहे होते तो उनको ये बात बहुत अच्छे से पता होता कि उनकी फिल्म कब रिलीज हुई है, कहाँ रिलीज हुई है। एक तो पवन सिंह हर हर गंगे फिल्म का ट्रेलर रिलीज होने के बाद दूसरी बार लाइव आकर फिल्म पर कुछ बोल रहे थे, उसके बावजूद भी वो अपनी फिल्म से जुड़ी सही जानकारी ऑडियंस को नहीं दे पाते हैं क्योंकि उनको खुद भी नहीं पता होता है। और ये बिल्कुल गलत बात है, ये बहुत शर्म की बात है कि एक कलाकार अपनी फिल्म से जुड़ी सही जानकारी अपनी ऑडियंस को नहीं दे पा रहा है। इससे शर्म की बात और क्या हो सकती है। आप पवन सिंह का लाइव उठाकर देख लीजिए, आपको समझ आएगा कि उनके बगल में डिस्ट्रीब्यूटर निशांत उज्जवल बैठे हुए हैं जो पवन सिंह को पीछे से करेक्ट करते रहते हैं। यहाँ तक कि पवन सिंह निशांत उज्जवल की तरफ कैमरा घुमाते हुए ये कहते भी हैं कि निशांत उज्जवल इस फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर हैं और इनके पास फिल्म से जुड़ी ज्यादा जानकारी है, अब ये आप लोगों को बताएंगे। इसके बाद निशांत उज्जवल डिटेल्स में बताते हैं कि हर हर गंगे फिल्म कहाँ कहाँ लगी है, फिल्म से फिल्म का क्या रिस्पॉन्स आ रहा है। और इन सारी बातों से ये साफ स्पष्ट होता है कि पवन सिंह भले ही इस फिल्म के हीरो हैं, लेकिन उनको इस फिल्म से जुड़ी कोई भी जानकारी नहीं पता है। ऐसे में पवन सिंह को इस बात का विशेष ख्याल रखना चाहिए था कि गलती से भी उनसे ऐसी गलती सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ना हो। अगर पवन सिंह को हर हर गंगे फिल्म से जुड़ी कोई खास जानकारी नहीं थी या उनको फिल्म से जुड़ी कुछ खास बातें नहीं पता थी, तो लाइव आने से पहले उनको इस फिल्म के मेकर्स, फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर से बातचीत कर लेनी चाहिए थी, आपस में सब कुछ डिटेल्स में समझ लेना चाहिए था, उसके बाद ही लाइव आकर इस फिल्म का प्रमोशन करना चाहिए था। क्योंकि अगर पवन सिंह इस फिल्म के लीड रोल में नजर आए हैं, वो इस फिल्म के अहम किरदार में हैं, तो पवन सिंह अगर इस प्रकार की कोई छोटी सी भी गलती करते हैं तो वो बिल्कुल भी माफी के लायक नहीं है। बाकी आपका इस पर क्या कहना है, अपनी राय बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।